सेल, सेल विभव पढ़ाना था, ठीक है, सेल विभव हम लोग को पढ़ना था, ठीक, राइट जवाब है आपका सेल पोटेंशियल। आ जाइए बउआ, सेल पोटेंशियल हम लोग को स्टडी करना था, सेल विभव, सेल पोटेंशियल, सेल पोटेंशियल, और इसे डिनोट करते हैं बउआ, इसे डिनोट करते हैं ई सेल से, इसे ई सेल द्वारा डिनोट किया जाता है सेल विभव को। इसे हम लोग एक सेल का विद्युत वाहक बल भी कहते हैं, सेल का विद्युत वाहक बल भी इसे कहा जाता है, सेल का विद्युत वाहक बल, electromotive force, electromotive force of cell, short form में electromotive force of cell, short form में हम लोग इसे ईएमएफ ऑफ सेल कहते हैं, शॉर्ट फॉर्म में इसे ईएमएफ ऑफ सेल कहा जाता है। ईएमएफ का फुल फॉर्म हो गया इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, ईएमएफ का फुल फॉर्म इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। इसी को हिंदी में हम लोग विद्युत वाहक बल कहते हैं, हिंदी में हम लोग क्या कहते हैं, विद्युत वाहक बल, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा, सेल में कोई सेल होता है बउआ, कोई सेल है तो सेल में दो इलेक्ट्रोड होते हैं, सेल में दो प्रकार के इलेक्ट्रोड होते हैं, एक होता है एनोड और दूसरा क्या होता है जी, कैथोड। एक होता है एनोड और दूसरा क्या होता है, कैथोड, ठीक है। तो देखिए बउआ, इसमें से एक इलेक्ट्रोड पर ऑक्सीकरण विभव होता है, एक इलेक्ट्रोड पर कैसा विभव होता है, ऑक्सीकरण विभव होता है, और एक इलेक्ट्रोड पर कैसा विभव होता है, अवकरण विभव होता है, ठीक है। तो ऑक्सीकरण विभव तथा अवकरण विभव के योगफल को सेल का विभव कहा जाता है, ठीक है। ऑक्सीकरण विभव तथा अवकरण विभव के योगफल को उस सेल का सेल विभव या ईएमएफ ऑफ सेल कहा जाता है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, गौर कीजिए बउआ, आ जाइए, ध्यान दीजिए। तो हम लोग इसको डिफाइन करेंगे। एनोड के, एनोड पर कैसा विभव होता है? ऑक्सीकरण विभव। और कैथोड पर कैसा विभव जी? तो कैथोड पर होता है अवकरण विभव, कैथोड पर होता है ऑक्सीकरण, अवकरण विभव, ठीक है। एनोड पर ऑक्सीकरण विभव। तो हम लोग सेल के विभव को कैसे डिफाइन कर सकते हैं? सेल के विभव को डिफाइन कर सकते हैं कि ऑक्सीकरण विभव तथा अवकरण विभव, ठीक है, इलेक्ट्रोड के ऑक्सीकरण विभव तथा अवकरण विभव के योगफल को उस सेल का सेल विभव या सेल का विद्युत वाहक बल कहा जाता है, ठीक है। चलिए, तो अब हम लोग जो है इसका लिखेंगे बउआ डिफिनीशन जी। इंपॉर्टेंट है यह भी, सेल विभव आपका इंपॉर्टेंट है बउआ, इंपॉर्टेंट है बउआ सेल विभव। या अभी जो भी टॉपिक चल रहा है यह इंपॉर्टेंट टॉपिक चल रहा है, इस पर मैं बोर्ड मॉडल आपको क्वेश्चन भी बताऊंगा, लेकिन थोड़ा सा पहले हम लोग को थ्योरी को अपने जगह तक पहुंच जाने दीजिए। आज तो जो है थर्ड क्लास है, आज जो है वह लेक्चर थर्ड है, ठीक है ना, तो इसको थोड़ा सा अपने जगह तक पहुंच जाने दीजिए। ध्यान दीजिए बउआ, किसी, किसी सेल में उपस्थित, किसी सेल में उपस्थित, देखिए डिफिनीशन हम लोग लिख रहे हैं, कैसे लिख रहे हैं बउआ, बिल्कुल सिंसियर होकर के आप ध्यान से देखिए इसको। किसी सेल में उपस्थित इलेक्ट्रोड के, किसी सेल में उपस्थित इलेक्ट्रोड के ऑक्सीकरण विभव, ऑक्सीकरण विभव तथा, तथा अवकरण विभव, अवकरण विभव के योगफल को उस सेल का सेल विभव, उस सेल का सेल विभव या विद्युत वाहक बल, या विद्युत वाहक बल यानी ई सेल या EMF of cell, EMF of cell कहा जाता है, कहा जाता है। ठीक है, किसी सेल में उपस्थित इलेक्ट्रोड, कितना इलेक्ट्रोड होता है? दो इलेक्ट्रोड होता है, के ऑक्सीकरण विभव तथा अवकरण विभव के योगफल को उस सेल का सेल विभव या विद्युत वाहक बल कहा जाता है। ठीक है, इसे हम लोग ई सेल या ईएमएफ ऑफ सेल से सूचित करते हैं। कोई प्रॉब्लम? अब ध्यान दीजिएगा बउआ, इसका मतलब कि ई सेल बराबर क्या हो जाएगा जी? तो ई सेल बराबर हो जाएगा reduction potential of cathode, reduction potential of cathode. तो देखिए कैथोड का अवकरण विभव का मान E reduction of cathode minus E reduction of anode. E cell बराबर हम लोग कैसे निकालेंगे बउआ, तो गौर कीजिएगा जी, जैसे एनोड होता है तो एनोड पर क्या होता है जी? ऑक्सीडेशन होता है। एनोड पर क्या होता है? ऑक्सीडेशन होता है। प्लस कैथोड पर क्या होता है जी? कैथोड पर रिडक्शन होता है। सी का मतलब क्या है? कैथोड। इन दोनों का जो सिंबल का लैंग्वेज है वो हम लोग कल के क्लास में पढ़ चुके हैं। ई ऑक्सीडेशन ऑफ एनोड, ठीक है, हाँ चलिए बउआ, अच्छा बहुत अच्छा रिप्लाई है। Khushi Singh reduction, Ravishankar Kumar E oxidation plus E reduction, अच्छा है। रीमा चौबे, ठीक है, आ जाइए। तो एनोड के ऑक्सीकरण विभव और कैथोड के अवकरण विभव, आरईडी का मतलब रिडक्शन, रिडक्शन का मतलब अवकरण, ठीक है ना, अवकरण बउआ, अवकरण का मतलब उपचयन, अवकरण का मतलब उपचयन, ठीक है ना। गौर कीजिए यहां पर, अब ध्यान दीजिएगा, oxidation of anode I reduction of cathode. तो हम लोग इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं बउआ? अगर ऑक्सीडेशन को हम लोग रिडक्शन करते हैं ऑक्सीडेशन को हम लोग क्या कर देंगे, रिडक्शन कर देंगे। ऑक्सीडेशन को रिडक्शन कर देंगे बउआ, तो आगे साइन कैसा आ जाएगा, माइनस। आ यहां पर एनोड को एनोड छोड़ देंगे, उसको बंद कीजिए ना। यहां पर हम लोग एनोड को क्या कर देंगे, एनोड छोड़ देंगे, प्लस ई रिडक्शन ऑफ क्या हो जाएगा जी, कैथोड। ई रिडक्शन ऑफ क्या हो जाएगा, कैथोड। अब बताइए, इसको सिर्फ हम लोग को अरेंज कर देना है बउआ। प्लस वाले को आगे लिख देंगे जी, प्लस वाले को आगे लिख देंगे, आ माइनस वाले को पीछे लिख देंगे। तो ई रिडक्शन ऑफ क्या हो जाएगा, कैथोड। तो ई सेल इक्वल्स टू हो गया E reduction of cathode, sorry यहां पर एनोड रहेगा ना, एक मिनट बउआ, ये प्लस वाला आगे लाए तो यहां पर सी हो गया, ये माइनस वाला इधर आए, रिडक्शन हो गया था, ऑक्सीडेशन से रिडक्शन हुआ तो माइनस हो जाएगा और एनोड का एनोड रहेगा और यहां पर एनोड हो जाएगा बउआ। तो देखिए यह फॉर्मूला आप लोग का आ गया कि E cell equals to reduction electrode potential of cathode. नीचे नहीं दिखाई दे रहा है जी, ठीक है ठीक है सर, दिख नहीं रहा है, ठीक है बउआ, गौर कीजिए, यहां पर देख लीजिए, E cell equals to, E cell equals to क्या हो जाएगा जी, तो ई सेल इक्वल्स टू हो जाएगा E reduction of cathode minus E reduction of anode, E reduction of cathode minus E reduction of anode, यह हो गया। अब हम लोग जो है इसको दूसरे तरफ से भी परिभाषित कर सकते हैं, अर्थात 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 कैथोड के अवकरण विभव तथा एनोड के अवकरण विभव के अंतर को सेल का विभव कहा जाता है। देखिए बउआ कैसे हम लोग डिफाइन कर सकते हैं जी, कैसे हम लोग इसको डिफाइन कर सकते हैं, थोड़ा सा आप लोग जो है गौर कीजिएगा।
दूसरे तरीके से भी इसको हम लोग डिफाइन कर सकते हैं। क्या? कैथोड के अवकरण विभव तथा एनोड के अवकरण विभव के अंतर को हम लोग क्या कहते हैं? सेल का विभव कहते हैं। सेल का क्या कहते हैं बउआ? विभव कहते हैं जी। आ जाइए दूसरा डिफिनीशन हम लोग देखते हैं। ऊपर वाला मिटा दें। ऊपर में लिखा गया था कि ऑक्सीकरण विभव तथा अवकरण विभव के योगफल को हम लोग सेल विभव कहते हैं। अब जो है हम लोग दूसरा डिफिनीशन लिखने जा रहे हैं बउआ। दूसरा डिफिनीशन क्या होगा जी? तो गौर कीजिए, यहां पर ध्यान दीजिएगा जी। यहां पर मैं आप लोग को ऊपर में लिख दे रहा हूं, ठीक है, ऊपर में लिख दे रहा हूं। कैथोड के, कैथोड के अवकरण विभव, कैथोड के अवकरण विभव तथा एनोड के, एनोड के अवकरण विभव, एनोड के अवकरण विभव, ठीक है, दिखाई दे रहा है यहां पर, कोई दिक्कत नहीं है। अवकरण विभव बताइए के दोनों में अवकरण अवकरण है ना, कैथोड में भी अवकरण एनोड में भी अवकरण, तो जब दोनों में अवकरण अवकरण होगा तो अंतर लिखेंगे, और जब एगो अवकरण होगा एगो ऑक्सीकरण होगा तब क्या लिखेंगे? योगफल लिखेंगे। जब दोनों अवकरण अवकरण होगा तो अंतर लिखेंगे, और जब एगो अवकरण आ एगो ऑक्सीकरण तो योगफल, क्योंकि दोनों उल्टा ना, ऑक्सीकरण अवकरण है तो उल्टा है, तो उल्टा है तो दोनों में क्या होगा? आकर्षण, यानी जुड़ेगा, ठीक है, याद रखिएगा। जब अवकरण ऑक्सीकरण होगा तो आकर्षण होगा, जुड़ेगा, और जब अवकरण अवकरण होगा तब प्रतिकर्षण होगा, दूर भागेगा भौआ, है ना, प्रतिकर्षण होगा, एक दूसरे से क्या होगा? दूर भागेगा। तो अवकरण विभव के अंतर को, अंतर को हे बउआ का कहते हैं जी? तो सेल विभव कहते हैं। अंतर को क्या कहते हैं? सेल विभव। और सेल विभव को सूचित का से करत हैं जी? तो ई सेल से करत हैं। सेल विभव यानी ई सेल कहते हैं। ठीक है, तो यह फॉर्मूला आपको याद रखना है, कोई दिक्कत है? यह फॉर्मूला आपको याद रखना है बउआ। और ध्यान दीजिएगा, अवकरण विभव ही, मानक अवकरण विभव ही। आगे आप लोग को मैं एक चीज बताऊंगा, उसके पहले पहले हम लोग मानक सेल विभव पढ़ लेते हैं। ध्यान दीजिए, अगर नॉट साइन लग गया तब हो जाता है मानक सेल विभव। मानक सेल विभव, मानक सेल विभव को इंग्लिश में हम लोग क्या कहते हैं जी? ए बउआ, ए बउआ, मानक को इंग्लिश में हम लोग स्टैंडर्ड बोलते हैं। मानक को इंग्लिश में क्या कहते हैं? स्टैंडर्ड कहते हैं। और उस मानक का मतलब क्या होता है? उस मानक का मतलब होता है ताप का मान 25 डिग्री सेल्सियस यानी केल्विन में दो सौ अंठानवे केल्विन, आ दाब का मतलब एक बार दो सौ अंठानवे केल्विन ताप आ एक बार दाब को मानक कहते हैं। याद रहेगा, दो सौ अंठानवे केल्विन ताप आ एक बार दाब को मानक कहते हैं, स्टैंडर्ड कंडीशन कहते हैं। कोई दिक्कत? तो ध्यान दीजिएगा, मानक सेल विभव क्या होता है? मानक का इंग्लिश होता है स्टैंडर्ड, आ सेल का मतलब सेल, आ विभव का मतलब पोटेंशियल, और इसे हम लोग डिनोट करते हैं ई नॉट सेल से। किसे डिनोट करते हैं? ई नॉट सेल से। कोई दिक्कत? आ जाइए बउआ, ए बउआ गौर कीजिएगा जी, ध्यान दीजिए क्या होगा। ध्यान दीजिए बउआ, ई नॉट सेल कैसे हम लोग लिखेंगे जी? तो दो सौ अंठानवे केल्विन ताप, दो सौ अंठानवे केल्विन ताप तथा एक बार दाब, एक बार दाब, एक बार दाब पर इकाई सांद्रता वाले, इकाई सांद्रता वाले वाले वैद्युत अपघट्य इकाई सांद्रता वाले वैद्युत अपघट्य के आयन द्वारा आयन द्वारा गणना किए गए गणना किए गए सेल विभव के मान को सेल विभव के मान को सेल विभव के मान को मानक सेल विभव मानक सेल विभव कहा जाता है। मानक सेल विभव कहा जाता है। दो सौ अंठानवे केल्विन ताप, देखिए कंडीशन क्या क्या आया, दो सौ अंठानवे केल्विन ताप एक बार दाब पर इकाई सांद्रता वाले वैद्युत अपघट्य के आयन युक्त सेल में गणना किए गए, आयन युक्त कर लीजिए बउआ, आयन युक्त ये ज्यादा अच्छा होगा। आयन युक्त सेल में देखिए यहां पर क्या है, आयन युक्त सेल में, इसको हमने लिखा है आयन युक्त सेल में गणना किए गए सेल विभव के मान को मानक सेल विभव कहा जाता है। तो इकाई सांद्रता वाले वैद्युत अपघट्य के आयन युक्त सेल में गणना किए गए सेल विभव के मान को मानक सेल विभव कहा जाता है। और मानक सेल विभव को हम लोग ई नॉट सेल से डिनोट करते हैं। मानक सेल विभव को किससे डिनोट करते हैं? ई नॉट सेल से डिनोट करते हैं बउआ, ठीक है। अब आ जाइए, अब इसका फॉर्मूला आपको कैलकुलेट करना होगा। तो कोई जो है घबराने की बात नहीं है बउआ, सब कुछ वही रहेगा, बस खाली नॉट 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 लगा देना है, सब कुछ वही रह जाएगा, सिर्फ नॉट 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 लगा देना है। तो आ जाइए, बोलिए फॉर्मूला क्या हो जाएगा जी? तो ई नॉट सेल बराबर हो जाएगा E naught, E naught cell बराबर हो जाएगा बउआ E naught reduction of cathode minus E naught reduction of anode. कोई प्रॉब्लम? या फॉर्मूला आ गया। आप बताइए कैथोड किधर होता है? Right side. कैथोड किधर होता है? Right side. और एनोड किधर होता है बउआ? Left side. एनोड किधर होता है? Left side.
तो हम लोग इसको कैसे लिख सकते हैं बउआ, हम लोग इसको जो है दूसरे तरीके से कैसे कैसे लिख सकते हैं, ध्यान दीजिएगा। ई नॉट रिडक्शन को, ई नॉट रिडक्शन को सिर्फ और सिर्फ ई नॉट भी लिखा जाता है। ई नॉट रिडक्शन को सिर्फ और सिर्फ क्या लिख सकते हो बउआ, ई नॉट लिख सकते हो। किसके अनुसार? आईयूपीएसी के अनुसार, क्योंकि आईयूपीएसी ने कह दिया है कि मानक अवकरण विभव ही, मानक अवकरण विभव ही इलेक्ट्रोड का मानक विभव होता है। यानी इलेक्ट्रोड के मानक विभव को इलेक्ट्रोड का मानक अवकरण विभव कहा जाता है, ठीक है ना। ऑक्सीकरण विभव को नहीं, अवकरण विभव को। इलेक्ट्रोड के मानक अवकरण विभव को उस इलेक्ट्रोड का मानक विभव कहा जाता है। यानी ई नॉट रिडक्शन आपको लिखने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट लिख सकते हो कि ई नॉट सेल बराबर E naught cathode minus E naught anode. C stands for cathode और ए स्टैंड्स फॉर एनोड। आ जाइए बउआ, अब कैथोड होता है राइट साइड जी, तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो जी, ई नॉट सेल बराबर E naught R minus E naught left. कोई दिक्कत? कैथोड चूंकि राइट साइड होता है और एनोड किधर होता है, लेफ्ट साइड, तो राइट साइड के विभव, इलेक्ट्रोड विभव, मानक इलेक्ट्रोड विभव के मान में से राइट साइड के मानक इलेक्ट्रोड विभव के मान में से लेफ्ट साइड के मानक इलेक्ट्रोड विभव को माइनस कर देंगे तो सेल का मानक विभव निकल जाएगा। कोई दिक्कत दिखाई दे रहा है यहां तक? चलिए ठीक है। तो यह सब फॉर्मूला आपको याद रखना है। रिप्रेजेंटेशन में किसी को कोई समस्या है बउआ? ठीक है, यहां तक हो गया। यहां पर इस सब रिप्रेजेंटेशन में किसी को समस्या है जी? कोई प्रॉब्लम है तो पूछिए बउआ। ए बउआ, अरे आप लोग को बताने के लिए ही है हम बउआ। मिस्टर बउआ, मिस्टर बेचारा, आपका कुछ नाम था, आपका कुछ नाम था, हम भूल रहे हैं। चलिए, आपने पूछा है कि सवाल बनाइए सर, साइड में होकर के हम लोग बात करते हैं, जिनको देखना है उतारना है उतार ले बउआ। आपका सवाल था, आपका पूछ, आपका कहना है कि सर न्यूमेरिकल्स करवाइए, सवाल बनवाइए सर। बउआ इसके लिए आपको कहने की जरूरत नहीं है, आप लोग परेशान ना हो, ठीक है ना, मैं सही जगह पर ले जाकर के ना क्वेश्चन बनवाऊंगा। हमें जो है क्वेश्चन वन टू, अब मान लीजिए कि एनसीईआरटी का पहला क्वेश्चन है, उसमें कहता है कि निम्नलिखित धातुओं को उनके बढ़ते हुए अभिक्रियाशीलता के क्रम में सजाइए। फिर कहता है कि उनके बढ़ते हुए अपचायक क्षमता के क्रम में सजाइए, ठीक है ना। उसके बाद कहता है कि इस सेल का निरूपण बताइए। तो बउआ हमको अपने जगह तक पहले पहुंच जाने दीजिए, उसके बाद मैं आपको क्वेश्चन करवाऊंगा। अभी तो आज थर्ड क्लास है, पहले आप कॉन्सेप्ट अच्छा से कर लीजिए, उसके बाद न्यूमेरिकल्स आसानी। अब मान लीजिए कि छोटा छोटा न्यूमेरिकल दें, जैसे मैं आप लोग को बता रहा हूं। आ जाइए ना, आ जाइए ना, ए बउआ, ए बउआ देखो जी, आ जाइए, मिटाएं इसको। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं जी। और जो लोग भी पिछला क्लास नहीं किए थे तो उसका रिकॉर्डेड वीडियो आप देख लीजिए, लगा लेक्चर टू या लेक्चर थ्री है बउआ, या लेक्चर थ्री है जी, लेक्चर टू आप लोग देख लीजिएगा। सॉलिड स्टेट हम लोग पढ़ेंगे संडे को सात बजे से नौ बजे तक सुबह में, दो घंटा सॉलिड स्टेट, ठीक है। आ जाइए। Lecture three recorded video of class eleven upload नहीं किए हैं, बिल्कुल अपलोड हुआ है। लेक्चर थ्री नहीं, लेक्चर टू ना, लेक्चर टू बउआ, लेक्चर थ्री आज चल रहा है, ये लेक्चर थ्री ही है, ध्यान दीजिए। अब देखिए बउआ, जैसे मान लो क्वेश्चन कहता है, जैसे इन्होंने कहा तो मैं एक क्वेश्चन आप लोग को बता देता हूं, बता देता हूं कि डेनियल सेल, डेनियल सेल में प्रयुक्त, डेनियल सेल में प्रयुक्त, प्रयुक्त इलेक्ट्रोड, प्रयुक्त इलेक्ट्रोड जेडएन तथा कॉपर हैं, जेडएन तथा कॉपर हैं, ठीक है, जेडएन तथा कॉपर हैं, जिनके, जिनके मानक अवकरण विभव, जिनके, चलिए दिखाई दे रहा है, जिनके मानक अवकरण विभव, मानक अवकरण विभव का मान, मानक अवकरण विभव का मान क्रमशः, क्रमशः minus zero point seven six volt तथा plus zero point three four volt है तो, तो मानक सेल विभव की गणना करें। मानक सेल विभव की गणना करें। मानक सेल विभव की गणना करें। ध्यान दीजिएगा बउआ, मानक अवकरण विभव जिंक का minus zero point seven six volt और कॉपर का plus zero point three four volt है, ठीक है। Minus zero point seven six volt zinc का और कॉपर का plus zero point three four volt. और जो जो इंपॉर्टेंट है बउआ, वह सारा इंपॉर्टेंट वाला जो भी इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है उसके बारे में हम लोग जो है नोट कर लेंगे, ठीक है, उसके बारे में हम लोग नोट करेंगे। अभी फिलहाल आप लोग देखिए, देखिए बउआ minus zero point seven six volt है और plus zero point three four volt है। अब आपको ई नॉट सेल निकालना है, जल्दी निकाल करके बताइए बउआ कितना आया जी आंसर। आंसर निकाल करके बताइए कितना आया, मैं आपके आंसर का इंतजार कर रहा हूं बउआ। चलिए बना करके देखते हैं। सबसे पहले कौन बताते हैं? Khushi Singh 1.1, Khushi Singh 1.1, Rohit Kumar 1.1, Harishankar Kumar, Prince Tiwari, इन सब का भी आंसर जो है 1.1 आ रहा है, ठीक है। तो बउआ हम लोग चेक कर लेते हैं। देखिए ए बउआ, अब तो प्रॉब्लम यह फंसा कुंजन, कुंजन 1। देखिए प्रॉब्लम यह फंसा कि हम लोग फॉर्मूला जानते हैं मानक सेल विभव को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं बउआ। तो देखिए गिवन क्या क्या है जी। ए बउआ किसी भी न्यूमेरिकल्स को बनाना है तो सबसे पहले उसका गिवन जो है जरूर लिख लीजिए, इससे आपको आगे आने वाले टफ न्यूमेरिकल्स में हेल्प मिलेगा, ठीक है। आ जाइए, ध्यान दीजिए, गिवन क्या है तो Z N, E naught Z N दिया हुआ है बउआ, ई नॉट जेड एन का मान दिया हुआ है minus zero point seven six volt. Electrode Z N का अवकरण विभव, तो अवकरण विभव को किससे डिनोट करेंगे? सिर्फ ई नॉट से। ई नॉट ऑफ रिडक्शन हम लोग काहे के लिए लिखेंगे बउआ? अरे सटक अटक का जमाना है जी, शॉर्टकट जमाना है, जितना शॉर्टकट तरीका से चलना है। तो हम लोग ये लंबा काहे के लिए लिखेंगे, एकरे बदला में ना ई नॉट लाए हैं जी, नहीं तो ई नॉट का प्रयोग करेंगे बउआ, ई नॉट का प्रयोग करेंगे। ई नॉट आरईडी, आरईडी लिखा जाता है अवकरण के लिए, तब अवकरण के लिए भी सिर्फ ई नॉट. आईयूपीएसी ने हम लोगों के लिए आसान बना दिया है। चलिए, और उसी प्रकार ई नॉट कॉपर का मान दिया हुआ है क्या जी, तो plus zero point three four volt. अब हम लोग ई नॉट सेल का फॉर्मूला जानते हैं। ई नॉट सेल बराबर फॉर्म, फॉर, क्या फॉर्मूला होता है, तो E naught cathode, E naught cathode minus E naught anode. कोई दिक्कत? E naught cathode minus E naught anode. अब बउआ पहचान में कैसे आएगा कौन कैथोड है और कौन एनोड है? ए बउआ कैसे पहचानेगा जी कौन कैथोड और कौन एनोड, बताइए। मैं आपसे पूछता हूं, अब तो हमको पते नहीं है, हमको नहीं पता है बउआ कौन कैथोड कौन एनोड। लेकिन जो आप हरिशंकर कुमार, खुशी सिंह, इन लोगों ने जो आंसर दिया हुआ है, प्रिंस सिंह, आप लोग बताइए कि कौन कैथोड होगा कौन एनोड होगा, बताइए बउआ, बउआ बताइए जी कौन कैथोड? चिन्ह से? <laughs> चिन्ह से नहीं, विभव के मान से, या तो विभव के मान का चिन्ह है, ये विभव के मान का चिन्ह है। <laughs> ठीक है ना। देखिए कॉन्सेप्ट मैं आप लोगों को बता रहा हूं, बी केयरफुल और सिंसियर होकर के आप लोग कॉन्सेप्ट को सुनिए, ठीक है। और मुझे आशा है कि आप लोग जो है अच्छे से समझिएगा। पॉजिटिव वाला कैथोड एंड निगेटिव वाला, तो इलेक्ट्रोड पर जब साइन रहेगा तब ना, इलेक्ट्रोड पर थोड़े साइन नहीं, तो उसके विभव का मान धनात्मक और ऋणात्मक है। तो हम ऐसा थोड़े कहें कि जब विभव का मान धनात्मक और विभव का मान ऋणात्मक हो जाएगा तो वह ऐसा होगा। मैं आपको एक क्वेश्चन दूंगा जिसमें दोनों का दोनों ऋणात्मक रहेगा, तब देंगे बउआ, देंगे, अभी देंगे आपको, घबराइए नहीं, आप अभी आपको देते हैं। आप बताइए, अभी अब जस्ट आपको देंगे, दोनों में माइनस माइनस लिख देंगे, यह तरीका नहीं है। तब कहिएगा कि तब तब गुरुजी कौन तरीका है, है कि नहीं जी? तो देखिए बउआ ध्यान से सुनिए, चलिए शांत हो जाइए, इसको फ्री कर लीजिए, मैं आपको कॉन्सेप्ट बताने जा रहा हूं। शांत हो गए आप लोग?
शांत हो गए सबका जो आंसर सही है, आंसर आ गया, ठीक है ना। यही आपको ऑब्जेक्टिव में हेल्प देता है। इसीलिए जो है BIHAR के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के जो शिक्षा मंत्री हैं उन्होंने 50% ऑब्जेक्टिव करवा दिया था आप लोग के लिए कि भाई BIHAR का बच्चा है, ठीक है ना, हर मुठाइयों से मार देता है, टिक तो सही होगा। चलिए देखिए, कॉन्सेप्ट यह होता है कि जिस या दो गो विभव का मान है और विभव के मान से हमें पहचाना है कौन ऑक्सीकरण, सॉरी कौन एनोड है और कौन कैथोड है। विभव के मान से पहचानना है कि कौन एनोड और कौन कैथोड। तो ध्यान दीजिएगा, जिसके विभव का मान ज्यादा, मैं यहां पर लिखा जी विभव का मान ज्यादा तो वह क्या होगा? कैथोड। वह क्या होगा बउआ? कैथोड। आ विभव का मान कम, विभव का मान बउआ कम, तो वह क्या होगा? एनोड। विभव का मान कम तो एनोड, आ विभव का मान ज्यादा तो कैथोड। कोई दिक्कत? आ जाइए बउआ, आप बताइए, आप बता सकते हैं ना, बताइए ई ज्यादा कि ई ज्यादा, कौन ज्यादा? ऑब्वियसली प्लस 0.34 वोल्ट। तो बताइए, आप बताइए बउआ, अब जो है कैथोड कौन, कॉपर की zinc? Answer, answer Ragini Kumari yes, अधिक वाला कैथोड। खुशी सिंह आपका आंसर बहुत अच्छा है, वेरी वेरी thanks sir, यही सोचकर बनाए थे, बहुत अच्छा, वेरी गुड वेरी गुड, ठीक है। चलिए कॉपर, कैथोड कौन हो गया? कॉपर। आप सभी लोग का जवाब बिल्कुल सही है, फटाफट आ रहा है कॉपर। कैथोड हो गया कॉपर, कैथोड कौन हो गया बउआ? कॉपर। तो यह हो गया आपका कैथोड, क्योंकि इसके विभव का मान क्या है? ज्यादा है। तो इस ट्रिक को याद रखिएगा बउआ, यह ट्रिक है जी, विभव का मान ज्यादा तो कैथोड और विभव के मान कम तो एनोड, ठीक है ना। अब आ जाइए बउआ, मानक विभव, मानक विभव, मानक इलेक्ट्रोड विभव, मानक इलेक्ट्रोड विभव। आप मानक इलेक्ट्रोड विभव को किससे डिनोट करते हैं? ई नॉट से। का मान ज्यादा तो कैथोड। आ जाइए, ई नॉट है ना, इसी ई नॉट को मानक अवकरण विभव कहते हैं। और यह क्या हो गया बउआ? यह हो गया आपका एनोड।
यह हो गया एनोड, यह हो गया कैथोड। तो आ जाइए, अब हम लोग क्या लिखेंगे जी, कैथोड का मान लिखेंगे plus zero point three four volt आ माइनस एनोड का मान है minus zero point seven six volt, दोनों ऐड होकर के हो जाएगा वन पॉइंट वन जीरो वोल्ट हो जाएगा ना। तो यह हो गया आपका आंसर, ठीक है। अब देखिए, अगर आप लोग वो वाला कॉन्सेप्ट से बना रहे थे ना कि माइनस तो एनोड आ प्लस तो कैथोड, तो उससे गड़बड़ हो जाता है। कैसे गड़बड़ हो जाता जी? तो मैं अभी आपको दूसरा क्वेश्चन दिया और आपको, आपको है उसका आंसर बताना। मैं क्वेश्चन टू, मैं क्वेश्चन टू देने जा रहा हूं बउआ, रेडी रहिए आप लोग, रेडी रहिए। हाँ वही वन पॉइंट वन होगा, ठीक है ना। आ जाइए। तो डेनियल सेल का भी, डेनियल सेल के विभव का मान कितना होता है, याद रहेगा जी? फॉर ऑब्जेक्टिव, देखिए यहां से दो चीज हम लोग को मिल गया, ऑब्जेक्टिव के लिए मिल गया क्या जी, तो Daniell cell, Daniell cell, Daniell cell के विभव का मान, विभव यानी पोटेंशियल का मान कितना होता है, तो वन पॉइंट वन जीरो वोल्ट यानी वन पॉइंट वन वोल्ट होता है, ठीक है। कोई प्रॉब्लम? इसको याद रखना है, इसको याद रखना है बउआ। सर डेनियल सेल क्या है, ठीक है, बस इसके बाद वही आने वाला है बउआ, ठीक है ना। विद्युत रासायनिक सेल का एक एग्जाम्पल है डेनियल सेल, जिसे डेनियल नामक साइंटिस्ट ने बनाया था। उन्होंने उसमें एनोड के रूप में जेडएन का प्रयोग किया था और कैथोड के रूप में कॉपर का प्रयोग किया था। बस आने वाला है, आएगा, ठीक है ना। धीरे धीरे आप लोग का जवाब मिलते जा रहा है। <coughs> आ जाइए, एक और दे देता हूं बउआ। जैसे प्लस माइनस से आप लोग जो बना लिए थे ना, तो उसका क्लियरेंस मैं यहां पर करना चाहता हूं। कहिएगा कि सर प्लस माइनस से तो हम लोग कर लिए थे तो आंसर वो तो नहीं आ रहा था, है ना, तो का दिक्कत था, उहे, उहे चीज सही नहीं है। आ बउआ ना, ऐसा बात ना है। देखिए ना जी, क्वेश्चन चेंज कर देगा तो गड़बड़ा ना जाएगा। मान लीजिए कहता है कि एक सेल में, एक सेल में दो इलेक्ट्रोड, दो इलेक्ट्रोड, दो इलेक्ट्रोड जेड एन तथा सीडी, सीडी प्रयुक्त हैं, प्रयुक्त किए गए हैं। तो इस सेल का, इस सेल का मानक विभव हुआ, मानक लिखना जरूरी है, मानक नहीं रहेगा तब वह क्वेश्चन सीधे पहुंच जाएगा नर्न्स्ट समीकरण के पास। मानक जैसे ही हटाएगा सिर्फ सेल विभव का गणना, सिर्फ सेल विभव का गणना, यानी ई सेल का मान, ई सेल का मान, ई सेल का फॉर्मूला जो है वह नर्न्स्ट समीकरण से हम लोग को मिलता है। तो अभी इंतजार है, इसमें हम लोग को मिलेगा नर्न्स्ट इक्वेशन, फैराडे लॉ, है ना, ये सब हम लोग को मिलेगा बउआ, इसमें ध्यान दीजिएगा जी। तो मानक विभव का मान, मानक विभव का मान ज्ञात करें। अब कहिएगा कि सर इसमें तो जो है दिया ही नहीं है, तो हिंट के रूप में मैं आप लोग को दे देता हूं बउआ, हिंट के रूप में मैं आप लोग को दे देता हूं, ठीक है। किसी को याद है क्या जी? अगर किसी को याद है तो वो इसका आंसर बताएं। अगर किसी को याद है बउआ तो वे इसका आंसर बताएं जी।
आ गया आंसर। बड़ा होगा सीडीडी तिरसठ पॉइंट पांच, तिरसठ पॉइंट पांच। गोलू गुप्ता, जेडएन ज्यादा होगा सर, जेडएन तीस होगा। कैसे बउआ? आपको जब तक से पोटेंशियल वैल्यू याद नहीं रहेगा तो क्या आप इसको बना सकते हैं? बताइए। पोटेंशियल वैल्यू जो है आपको पता होना चाहिए ना जी, पोटेंशियल, पोटेंशियल वैल्यू आपको पता होना चाहिए। और कोई बउआ, और कोई जी? हम्म, पोटेंशियल वैल्यू कैलकुलेट कीजिए बउआ। पोटेंशियल वैल्यू आप जब तक से नहीं कैलकुलेट कीजिएगा तब तक से कैसे निकलेगा? नहीं ना होगा। सर समझ नहीं आ रहा है, बताइए सर। कैडमियम का पता नहीं है, खुशबू कुमारी। तो देखिए कैडमियम का नहीं पता है बउआ, तो आपको जो है मैं हिंट दे देता हूं, आ जाइए। जिंक का तो पता है ये नहीं है, तो बताइए आपको जवाब यहां से मिला ना जी। न्यूमेरिकल्स में आप फंसे ना, न्यूमेरिकल्स तब ना बनेगा जब हमारे पास सारा जो है वैल्यू हम लोग पहले पढ़ लेंगे। इसीलिए मैं बउआ छोड़ा था, इसी चीज के लिए यह क्वेश्चन मैंने दिया था। और यह सब का सब सारे जो भी इंपॉर्टेंट धातु है, इन सारे धातु के विभव का मान, यानी मानक विभव का मान, मानक अवकरण विभव का मान हम लोग को किसमें पढ़ना है, तो विद्युत रासायनिक श्रेणी में पढ़ना है, Electrochemical Series में पढ़ना है। लिखबा सरकाना, मगल मंजनकर, फेकड कोनी, सनपबह, कुआस सब्बी, हजज पटयु, ठीक है। तो इन सब वहां पर हम लोग पढ़ेंगे। तो बताइए बउआ, जेडएन, जेडएन का मान तो आप लोग को पता है, और कैडमियम का मान कितना होता है, तो 0.40 वोल्ट होता है। अब आप बना सकते हैं, फटाफट आंसर आप बता दीजिए, और तब हम लोग आगे बढ़ते हैं बउआ। अब आप बना सकते हैं जी, बताइए। सबसे पहले तो आप लोग को यह बताना है कि इसमें एनोड कौन होगा और कौन बउआ कैथोड होगा जी। इसमें एनोड कौन होगा और कौन, कौन कैथोड होगा, बताइए। एनोड को किसको लिखे जी? अब दोनों माइनस माइनस में है ना, दोनों का वैल्यू किसमें आ गया बउआ? तो दोनों का वैल्यू माइनस माइनस में है, इसीलिए हमने दिया था। उसमें तो प्लस माइनस था, और यहां पर दोनों किसमें दे दिए? माइनस में। तो बताइए कैथोड कौन? तो जिसका वैल्यू बड़ा वह कैथोड। तो किसका वैल्यू बड़ा? तो माइनस में जिसका वैल्यू छोटा उसका वैल्यू बड़ा, माइनस में जिसका वैल्यू छोटा उसका मान बड़ा होता है, आप लोग जानते हैं। माइनस टू बड़ा कि माइनस थ्री बड़ा? तो माइनस टू बड़ा, तो minus zero point four zero volt बड़ा, तो यह हो गया आपका कैथोड और यह क्या हो गया जी? एनोड। ठीक है, अब बताइए बउआ, अब हम लोग निकाल लेंगे जी। ठीक है, अब ई नॉट सेल निकालेंगे, तो ई नॉट सेल बराबर E not cathode minus E naught anode. Cathode है आपका कौन? कैडमियम, तो minus zero point four zero volt और minus minus zero point seven six volt, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, और सेवन सिक्स में से यह जाएगा तो जीरो पॉइंट थ्री सिक्स वोल्ट। यह क्या आ गया? ई नॉट सेल। तो ई नॉट सेल का मान इतना हो गया। ठीक है, अर्थात सेल के, सेल के मानक विद्युत वाहक बल, मानक विद्युत वाहक बल, विद्युत वाहक बल यानी ईएमएफ ऑफ सेल का मान कितना आ गया बउआ? तो 0.36 वोल्ट आ गया। कोई प्रॉब्लम? 0.36 वोल्ट आ गया। ठीक है, बहुत अच्छा, जवाब सही है। खुशी सिंह, सलोनी सिंह और भी बहुत लोग का जवाब था बउआ। कोई दिक्कत यहां तक? अब हम लोग को आगे पढ़ना है बउआ। अब हम लोग को आगे किसके बारे में जाननी है? तो आगे हम लोग को जानना है विद्युत रासायनिक श्रेणी के बारे में। विद्युत रासायनिक श्रेणी के बारे में हम लोग को स्टडी करना है बउआ। आ जाइए, तो समझ रहे हैं ना? तो जब तक से विद्युत रासायनिक श्रेणी हम लोग नहीं पढ़ेंगे तब तक से सारे मान के बारे में जानकारी नहीं मिलेगी और क्वेश्चन में हम लोग फंस जाएंगे। आ जाइए, तो यहां पर तो दोनों माइनस था, दोनों माइनस, दोनों के पोटेंशियल वैल्यू का, तो दोनों का पोटेंशियल वैल्यू जो था वो माइनस में था, तो वो कॉन्सेप्ट गड़बड़ हो जाता ना। वहां पर प्लस माइनस था तो प्लस माइनस के आधार पर एनोड कैथोड कर दिए, लेकिन यहां पर तो आपका वो चीज नहीं चलता, इसलिए मैंने यहां पर इस एग्जाम्पल को दिया था, क्योंकि कैडमियम का भी माइनस ए में होता है और जिंक का भी माइनस ए में होता है।
चलिए जी, अब आ जाइए नेक्स्ट देखिए, अगला टॉपिक हम लोग का क्या है, तो अगला टॉपिक है बउआ विद्युत रासायनिक श्रेणी। अगला टॉपिक क्या है? विद्युत रासायनिक, विद्युत रासायनिक श्रेणी, विद्युत रासायनिक श्रेणी, Electrochemical Series, Electrochemical Series, ठीक है, विद्युत रासायनिक श्रेणी, Electrochemical Series. ध्यान दीजिएगा, इस श्रेणी में विद्युत रासायनिक श्रेणी यानी Electrochemical Series में तत्वों को उनके बढ़ते हुए, तत्वों को उनके बढ़ते हुए अभिक्रियाशीलता के क्रम में सजाया गया है। इस श्रेणी में तत्वों को उनके बढ़ते हुए अभिक्रियाशीलता के क्रम में सजाया गया है, इसलिए इसे अभिक्रियाशीलता श्रेणी भी कहा जाता है। ठीक है बउआ, विद्युत रासायनिक श्रेणी, Electrochemical Series, और इसे अभिक्रियाशीलता श्रेणी भी कहा जाता है। अभिक्रियाशीलता श्रेणी, अभिक्रियाशीलता श्रेणी, ध्यान दीजिएगा बउआ, यानी रिएक्टिविटी सीरीज, रिएक्टिविटी सीरीज, अभिक्रियाशीलता श्रेणी, रिएक्टिविटी सीरीज। ठीक है, यहां पर आपको जवाब मिलने जा रहा है बउआ, इसमें आपको जवाब मिलेगा। जैसे मैं आपके सामने एक क्वेश्चन प्रोड्यूस करता हूं कि Zn plus C U S O four और C U plus Z N S O four. ध्यान दीजिएगा बउआ, बहुत अच्छा क्वेश्चन मैं आप लोग के सामने लेकर के आया हूं। Zn plus C U S O four और C U plus Z N S O four, ठीक है। आप ध्यान दीजिएगा, इसके बाद है जैसे आपको दे दिया एल्युमिनियम है, Al plus C U S O four, ठीक है, और C U plus L two S O four का होल थ्राइस। कहिएगा कि इसको ऐसे काहे लिख दीजिए, लिख दिए बउआ, तो ध्यान दीजिए, एल्युमिनियम का वैलेंसी तीन होता है तो इसका वैलेंसी इसके नीचे, और सल्फेट का, सल्फेट का वैलेंसी कितना होता है, दो होता है, तो इसका वैलेंसी इसके नीचे, ठीक है ना। तो कंपाउंड यह बन गया L two S O four का whole thrice, aluminium sulphate, aluminium sulphate. कोई प्रॉब्लम? ध्यान दीजिएगा। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि बताइए पहला रिएक्शन जो होगा वह कैसे होगा। एक मिनट बउआ, छह बजे फिजिक्स हिंदी मीडियम, हाँ फिजिक्स हिंदी मीडियम जो है वो छह बजे है, ठीक है, ठीक है, आ जाइए, रिप्लाई कीजिए आप लोग। Z N plus U S O four, यह रिएक्शन, इसका प्रोडक्ट क्या बनेगा, क्या प्रोडक्ट बनेगा? किसी का आंसर आया हुआ था Z N S O four plus C U, यह आंसर आया था बउआ Z N S O four plus C U, ठीक है। चलिए अच्छा जवाब है। अब बताइए बी नंबर, बी नंबर का जवाब दीजिए आप लोग। बी नंबर का जवाब क्या होगा जी? बी नंबर जवाब बताइए। बी नंबर, बी नंबर का क्या होगा? Z N S O four plus C U, B number का जवाब दीजिए। C U S O four plus Z N, Junaid Akhtar, C U S O four plus Z N, C U S O four plus Z N, ठीक है बउआ। अब मैं आप लोग को बता देता हूं कि दो या दोनों में से एक केमिकल रिएक्शन नहीं होगा, दोनों में से बउआ एक एक केमिकल रिएक्शन होगा आ एगो नहीं होता है। तो जब एगो नहीं होता है तो दोनों का प्रोडक्ट कैसे बना जी, इसके बारे में हम लोग पता करेंगे, ठीक है, इसके बारे में हम लोग पता करेंगे। दोनों में से एगो होगा और एगो नहीं होगा। तो यह कहां से मिलता है? अभिक्रियाशीलता श्रेणी से मिलता है, ठीक है ना। देखिए ऊपर वाला रिएक्शन जो है होगा और नीचे वाला रिएक्शन आपका नहीं होगा। अब कहिएगा कि सर कैसे जान गए आप?
इसमें भी ऊपर वाला रिएक्शन होगा और नीचे वाला नहीं होगा, एक एक रिएक्शन होगा, नीचे वाला रिएक्शन टेक्स प्लेस नहीं होगा, यह रिएक्शन होगा ही नहीं, यह रिएक्शन होगा ही नहीं। ध्यान दीजिए इसको कैसे याद करते हैं, तो आ जाइए, एक ट्रिक है बउआ, एक ट्रिक है कि लीक बा सर का ना, लिकबा सर का ना, आ मग अल मन जन कर, फेकड कोनी, फेकड कोनी आ सन पबह, कुआस सब बी, कुआस सब बी, आ हज अज पटैयो। ए बउआ, लिकबा सरकाना आ मगल मंजन कर आ फेकड कोनी आ सन पबह, कुआस सब भी आ हजज पटैयो। ठीक है, तो देखिए इस श्रेणी में ऊपर से नीचे आने पर कार्य करने की क्षमता, अभिक्रियाशीलता घटती है। इस श्रेणी में ऊपर से नीचे आने पर अभिक्रियाशीलता का मान घटता है। ठीक है, और जो तत्व अधिक अभिक्रियाशील होता है वह उसके दूसरे तत्व के लवण के विलयन में से उसको हटाता है और अपना लवण बनाता है। तो देखिए यहां पर बउआ, जेडएन जो है वह कॉपर से ज्यादा पावरफुल है, जेडएन कॉपर से ज्यादा पावरफुल है। और कॉपर क्या किया है कि कॉपर जो है जेडएन की गर्लफ्रेंड से शादी करके बउआ आ बैठ गया है। कॉपर जेडएन की गर्लफ्रेंड से शादी करके बैठ गया है। अब जेडएन कुछ समय के लिए बाहर गया हुआ था, जब इसको जानकारी हुई बउआ ये जो है आया, यानी जेडएन जो है वो कॉपर से दबंग है। क्यों? क्योंकि अभिक्रियाशीलता श्रेणी में जेडएन पहले आ रहा है और कॉपर देखिए यहां पर आ रहा है। जेडएन का पोजीशन है one two three four five six seven eight nine ten, आ कॉपर का पोजीशन बउआ जेडएन आ रहा है टेन नंबर पर, eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen और नाइनटीन। कॉपर आ रहा है नाइनटीन नंबर पर। तो जेडएन की गर्लफ्रेंड से कॉपर शादी करके बैठ गया। अब जेडएन आएगा तो कॉपर को भगाएगा और अपना जो है शादी रचाएगा, ठीक है ना।
जेडएन जब आएगा तो कॉपर को भगाएगा और अपना शादी रचाएगा, तब बनेगा ZnSO4 का अवक्षेप बन जाएगा, ZnSO4 का प्रेसिपिटेट बन जाएगा, अवक्षेप बन जाएगा, आ कॉपर बउआ सॉरी ZnSO4 का सॉल्ट बन जाएगा, आ कॉपर का प्रेसिपिटेट बन जाएगा, अवक्षेप बन जाएगा, ठीक है ना। कॉपर जो है पात्र की दीवारों के चारों तरफ भूरे रंग का जम जाएगा। लेकिन अगर यहां पर देखिए क्यों ऐसा हुआ बउआ, क्योंकि जेडएन का पावर जो है वह कॉपर से ज्यादा था, जेडएन दबंग था, ठीक ना। अब आ जाइए कॉपर में क्या हुआ है बउआ, अब Cu plus ZnSO4 है तो यह जिंक सल्फेट है। अब यहां पर जो है जेडएन क्या किया है कि जेडएन जो है वह अपनी गर्लफ्रेंड से शादी रचा करके अब बैठ गया है बउआ। अब कॉपर को भी यही गर्लफ्रेंड पसंद है, ठीक है, लेकिन कॉपर जो है पहुंचेगा ZnSO4 के पास, कॉपर तो ZnSO4 के पास पहुंचेगा लेकिन कुछ कर नहीं पाएगा, ठीक है, कुछ कर नहीं पाएगा। इसलिए जो है बताएंगे बउआ कल के क्लास में ये पूरा जो है रिएक्टिविटी सीरीज लिखवाएंगे, घबराने की बात नहीं है, इसलिए मैंने पूरा आपको नहीं दिखाई दे रहा है तो कोई टेंशन नहीं लीजिए। तो कॉपर जो है जेडएन को SO4 से अलग नहीं कर सकता है क्योंकि कॉपर का पावर जेडएन से कम है, तब बेचारा जो है जाएगा लेकिन जेडएन के डर से मुंह लटका के घरे भाग आएगा आ मम्मी की गोद में बैठ के रोएगा, ठीक है ना। इसके सिवा कुछ कर नहीं सकता है, यानी this reaction does not takes place, तो यह रिएक्शन नहीं होगा, डज not takes place, ठीक है, और यह रिएक्शन होगा। वही बात यहां पर भी है, देखिए लिखबा सरकाना मगल मंजन कर, एल्युमिनियम जो है एक दो तीन दस नौ आठ, एल्युमिनियम एट नंबर पर है और कॉपर उन्नीस नंबर पर है, तो एल्युमिनियम कॉपर से ज्यादा पावरफुल है। तो अगर एल्युमिनियम को कॉपर की जो गर्लफ्रेंड है वो पसंद आ गई तो एल्युमिनियम कॉपर को हटाएगा और इसकी गर्लफ्रेंड से शादी लाचाएगा, यानी एल टू एस ओ फोर का होल थ्राइस बनाएगा और कॉपर को बाहर निकाल देगा। लेकिन अगर कॉपर के साथ यह कंडीशन होता है कि अगर कॉपर को एल्युमिनियम की गर्लफ्रेंड पसंद आ गई तब वह वह कुछ नहीं कर पाएगा, सिर्फ और सिर्फ मुंह लटका करके उसको संतुष्टि करना पड़ेगा, यानी this reaction does not takes place. तो यह कैसे पता चलता है बउआ? तो यह सारा का सारा रिएक्टिविटी सीरीज से पता चलता है। रिएक्टिविटी सीरीज में जो तत्व ऊपर होते हैं वो ज्यादा रिएक्टिव होते हैं और जो तत्व नीचे होते हैं वो कम रिएक्टिव होते हैं। ओके, तो आप लोग बुरा नहीं मानिएगा, यह जो है थोड़ा सा आपका स्ट्रेस खत्म करने के लिए मैंने समझाने के रूप में इस बात का प्रयोग किया है, ठीक है ना। तो आप लोग इसे बुरा नहीं मानिएगा, मेरा यह समझाने का तरीका था ताकि आपको जो है थोड़ा सा इंटरेस्ट जगह समझने में और आप आसानी से समझ जाइए। फिर मैं कल आपके सामने इस टॉपिक को लेकर के आ रहा हूं अच्छे से। उसके बाद हम लोग जो है विद्युत रासायनिक सेल पढ़ लेंगे और तब आपका जो है टोटल एनसीईआरटी बुक से न्यूमेरिकल्स बनवाऊंगा और जो है दिनेश प्रदीप से भी आपका न्यूमेरिकल्स बनेगा, ठीक है। तो फिजिक्स क्लास 6 से 7 है, आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा, एक घंटा रेस्ट कर लीजिए। Bye bye.